यँए डबो डाम पहुंचने का रस्ता है आप देख रहे हं जमषेदपूर से जैसे आप दोआम मौर नहीं पहुंचेंगे तो डबो डाम आप पहुंचेंगे सामने गेट नजर आ रहा है आप लोगो डाम को दूर वोगो कवा पहुंचने लिग .... यह अभी जस्ट बनी रहे हैं यह जमसेदपूर से विस्टूपूर से 9 किलिमेटर और सांक्ची से 7 किलिमेटर है यह जो सुवनरेका ने दी पर बना हुआ नाया पूल का एकदम नस्दिक है किलिमेटर वहां से जुसको अमनों दो मौन ही बोलते हैं यह खुबसूरत जगा है पहाड़ों को काटके बनाया गया है अभी बनी रहा है यह देख लिए कंस्ट्रक्शन चली रहा है डोगोडम का बहुती सुन्दर है यह बहुती छोटा जगा में बनाया गया दोनों पहाड को काटके बीच में इधर आप खेतिवारी भी हो रहा देख रहे हैं अभी बरसाद का समय है बहुत अच्छा नजारा आप लोगों को नजारा आ रहा होगा हरी अली पुरा पहाड बढ़ा हुआ है यह देखिए यह में में डैम है कंस्ट्रक्शन अभी चली रहा है इसका अ अभी पुरा होने में और यहां का लोकल जो है बोर रहे हैं कंस्ट्रक्शन जो काम कर रहे हैं लोग एक दिड़े साल लगेगा धारकन गर्मेंट तारह यह बनाया जा रहा है यह डैम विचेसकर जमशेदपुर के आसपास जो अरिया है पानी के कमी के कारण इसमें उपियो सब्सक्राइब के लिए लाया जाएगा इस डैम का पानी को और यह आप 360 डिग्री व्यू देख रहे हैं डोगो डैम का बहुत ही खुंसरत ना जा रहा है यहां आप फैमिली के साथ आके घुम सकते यह देखिए फिल से आप डोगो डैम त्यार किया जा रहा है किस तरह से जड़कन कवर्मेंट का द्वारा यह बनाया जा रहा है जमशेद्पु से बहुत ही नजदीक होने का कारण बहुत ही आदमी यहां घुमने आ रहे हैं करोना काल में अभी जब छूट मिला है कुछ अजमिलम यहां घुमने आ रहे हैं यह देखिए यहां पर पंप हॉस बे भी बनाया गया है यह मैं अभी आपको फिर से एक बार 360 डिग्री व्यू डोगो डैम का दिखा रहा हूं यह देखिए पानी भरा हुआ पर साथ में थोड़ा ज्यादा भरा हुआ है यह लेकिन काम अभी पुरा नहीं हुआ आप अपना फैमिली के साथ आ सकते हैं यह रस्त पहाड तरफ जाते हुए बहुत ही खुबसूरत नजारा है आपको यह डैम करीपरी जमशेदपूर बिश्टपूर और सांक्ची से साथ और 9 किलोमेटर के बीची में हैं यह नजारा देखिए डोगो डैम का यह देखिए पाहार को किस तरह से काट के बनाया जा रहा है यह है यह भी कंश्रक्षेन चली रहा है आज चुट्टी का दिन होने कि कारण काम बंद taris कंश्राक्षण करंद ह्या बकरीधा का चुट्टी बोलन के नीचे से में आपको कुछ दिखा रहा हूं जो कि यहं है जाना माना है नीचे में सप्ष्ण हिदायत है यह यहां निचे के लेकिन परमिशन लेके मैं यहां पर आप लोको वीडियो कर रहा हूँ यह देखिए किस तरह से पहाड को काटके बनाया जारा रहा है से डोगो डैम को बहुती खुश्रत तरीका से बनाया जारा हूँ और यहां पर परक बनेगा उपर में जिसमें आप पैदल चलके उपर पह पानी निकलेगा बहारा का यह अभी कंस्ट्रक्शन चली रहा है देखी रहा है आप लोग कंस्ट्रक्शन पुरा नहीं हुआ लेकिन खुबसूरत नजा रहा है यह डैम असा करता हूँ आप लोग के एक बार जो भी जमशेदपूर के या असपास के जालकंड के आके यहां बरा हुआ बरसात का पानी बरा हुआ है यह देख रहे हैं एक बार फिल से डोबू डैम का कि पहार को किस तरह से काटके स्टेप वाइस टेप वाइस बना रहा है इसका उपर में आपका यह डोबू डैम का तुछ फोटोग्राप आप लोगों मैं दिखा रहा हूं असा करत हूं इस वीडियो को आप लोग लाइक करेंगे धन्यवाद मेरे यह वीडियो दिखने के लिए